दोस्तों जिस वीडियो को आपने भी स्क्रीन पर देखा है ये वीडियो इस समय इंस्टाग्राम रिल्स पर काफी ज्यादा वारल चल रहा है क्योंकि दोस्तों ये साउंड इस समय काफी ज्यादा वारल चल रहा है तो अगर आप भी इस तरह के वीडियो बना के इंस्टाग् खान ने जो background में दोस्तों यहाँ पर punk लगाया था उसको green screen की मदद से लगाया था लेकिन आज के इस video में आपको एक ऐसा trick बताने वाला हूँ जिसमें आप बिना green screen के इस तरह का punk वाला video बड़े आसानी से एक से दो मिनट के अंदर बना सकते हैं तो यार वीडियो बहुत ही ज़्यादा interesting होने वाला है और हाँ दोस्तों इस video को बनाने के लिए आपको एक application चीए जिसका ने में दोस्तों CapCut यह application आपको play store में नहीं मिलेगा आपको मेरी telegram group में मिल जाएगा आप वहां से दोस्तों latest version वाला फिरे में download कर सकते हैं तो telegram group करने के दोस्तों मैंने इसी video के description में दिया है वहां से आप लोग download कर लिजिएगा तो दोस्तों इस तरह की video बनाने के लिए जो आपको video shoot करना है plain color का दोस्तों कोई भी एक कपड़ा अपने background में आप टांग लिजिएगा और कुछ इस परकार का यहां पर आपको video shoot करना है भाईया acting आपको खुदी करना है जिस तरह से आप acting करेंगे उसी हिसाब से आपका video बनने वाला है अब यहां पर दोस्तों पहला video आपको कुछ इस परकार का shoot करना है उसके बाद दोस्तों उसी video में I am devil of my world इस तरह से दोस्तों dialogue बोलते हुए यहां पर दोस्तों आपको कपड़े को change करके कुछ उसी तरह का दोस्तों आपको acting करने ना है उसके लाओ दोस्तों अगर आप बार बार कपड़े change करना चाहते हैं अलग-अलग कुछ पोज देना चाहते हैं तो यहां पर आप दे सकते हैं यह आपके उपर depend करता है इस तरह से आपने video shoot कर ली बागी के editing दोस्तों हम लोग करने वाले हैं CapCut application में तो चलिए शुरू करते हैं तो finally दोस्तों मैं आगे हूँ मेरे mobile के screen पर जैसके guys यहां पर आप देख सकते हैं CapCut application को आपको open कर लेना है पहली बार दोस्तों जो आप CapCut application open करेंगे तो कुछ इस तरह का यहां पर interface देखने को आपको मिलने वाला है और हाँ दोस्तों इस application को यूज करने के लिए अगर आप इसका effect transition यूज करना चाहते हैं तो दोस्तों आपको कोई भी bpn लगा लेना है अब दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं मैंने ufo bpn दोस्तों पहले से connect करके रख लिया ठीक है तो यहां के दोस्तों कोई भी bpn आप लोग लगा सकते हैं उसके बाद यहां से दोस्तों cap cut application हम लोग open कर लेते हैं new project के उपर click करेंगे उसके बाद guys यहां पर आपको अपने उस video को select करने ना है जिस video को दोस्तों आप लोग edit करना चाहते हैं सबसे पहले दोस्तों आपको अपने video को select करना है अगर किसी भी तरह का फालतू कोई audio है sound है तो यहां से इसके sound को दोस्तों हम लोग zero कर देंगे okay कर देंगे ठीक है अब guys यहां से हम लोग क्या करने वाले हैं वीडियो को cutting करने वाले हैं तो यहां से दोस्तों मेरा वीडियो सुरू होता है वीडियो को select करेंगे इस तरह से यही पर नीचे आपको split का option मिल जाएगा इस वाले part को select करेंगे और delete कर देंगे ठीक है उसके बाद दोस्तों जहां पर मैं हाथ को ऊपर करता हूँ I am devil of my world ठीक है ना देख सकते हैं दोस्तों इस position से मैं फिर से वीडियो को cutting करने वाला हूँ तो इसी तरह से दोस्तों जहां जहां से आपको अपने वीडियो को रखना रहेगा उस तरह से आप cutting कर सकते हैं दोस्तों में जो इस वीडियो का trick है वो है दोस्तों वीडियो कटिंग करने में ठीक है दुबारा हाथ मेरा यहां से उठता है यह रहाव पोजिशन ठीक है तो यहां से सेलेक्ट करते हैं इस प्लेट करते हैं बीच वाला पार्ट फालत हो गया डिलेट कर देते हैं तो दोस्तों इस तरह से यहां पर आप अपने वीडियो को पहल पूखेड नहीं मिलने वाला ठीक ना तो यहाँ पर दोस्तों यह आरा हमारा आया मैं डेविल अप माइवर्ड यह पोजिशन दोस्तों यहां वीडियो को आपको इस वाले पलस आइकान पर किलिक करना है उसके बाद दोस्तों यहां पर जो विंग है यानि दोस्तों पंक है उसका लिंक मैं आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और टेलिग्राम गूरूप में वहां से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं तो यह वीड छोटा बड़ा भी कर सकते हैं जैसा कि दोस्तों यहां पर देख सकते हैं इस तरह से हो जाएगा ओके यहां पर दोस्तों इस वाले वीडियो के उपर किलिक करेंगे यहां पर दोस्तों आपको ओबरले का ऑप्शन मिल जाएगा इसके उपर आपको किलिक कर देना है तो क्या यह लेकर होगा दोस्तों वाली जो वीडियो आपकी में टाइम लाइन की वो नीचे लेएर में एड़ जाएगे ऐसे दोस्तों काइण मास्टर में होता है ठीक है तो इस वाले वीडियो को दोस्तों आपको पकड़के इस तरह से स्लाइड करते हुए उस पोजिशन पर लेकर जाना है जहां पर दोस्तों I am a devil of my word वाले alike डायète दोस्तों आप दोस्तों आख देख सकते हैं यह रहामार पोजीशन करता है यहां पर देख सकते हैं ED से हें पर देख सकते हैं इस वाले ₦ करले करने ही वालगा से ज्यादा बड़ा नहीं करना है अब दोस्तों पर दोस्तो आपको punk वाले वीडियो को भी split कर लेना है इस वाले वीडियो को यहां से select करके simply यहां से दोस्तो डिलेट कर देंगे उपर वाले वीडियो को भी यहां से हम लोग क्या करेंगे डिलेट कर देंगे अब guys यह रहा आपका वीडियो ठीक है यहां पर थ्वासा ध्यान दिजे कि यहां बहुती interesting fact होने वाला है अब दोस्तों हमें क्या करना है इसके background को remove करना है ठीक है तो यहां से आपको remove background का option मिल जाएगा इसके उपर आपको click करना है इस video का background दोस्तों automatic remove हो जाएगा उसके बाद दोस्तों पीछे वाले video का select करेंगे punk को दोस्तों आप अपने exam से यहां पर manage कर सकते हैं उसके बाद यहां से okay कर देंगे तो finally दोस्तों देख सकते हैं मेरे video के पीछे दोस्तों मेरे पीछे यहां पर punk लग चुका है इस तरह से दोस्तों background को erase करके remove background करके आप भी अपने video के पीछे दोस्तों यहां पर punk लगा सकते हैं अब दोस्तों यहां पर चाहिए तो आप बहुत सारे effect भी add कर सकते हैं effect add करने के लिए इस वाले option पर आपको click करना जिसा कि दोस्तों देख सकते हैं starting position पर आज आएंगे यहां पर दोस्तों आपको effect के उपर click करना है अब दोस्तों यहां पर आपका internet चालो होना चाहिए जैसा कि दोस्तों देख सकते हैं कोई एक effect दोस्तों माई यहां से add करके आपको दिखा दे रहा हूँ इस वाले effect को दोस्तों हम लोग उस position पर लेके आएंगे जहां पर कहता है I am a devil of my word ठीक है ना इस जगह पर दोस्तों हम लोग इसको रखने वाले ठीक है और इस वाले वीडियो को हम लोग क्या करेंगे तो इस तरह से और भी zoom कर देंगे तो यह full screen में हो जाएगा इस वाले effect को थोचा छोटा कर देते हैं तो दोस्तों हमारा वीडियो कुछ इस परकार का यहां पर बन जाएगा मैं आपको थोचा प्ले करके दिखा देता हूँ इस वीडियो को दोस्तों main part यही था I am a devil of my word तो दोस्तों देख सकते हैं अलग-अलग जगा पर दोस्तों यहां पर आप add effect करके shake effect slow motion भी लगा सकते हैं दोस्तों वीडियो को save करने के लिए यहां पर water mark आ रहा है तो इस water mark वाले वीडियो के टुकड़े को दोस्तों हम लोग delete कर देंगे उसके बाद यहां से save पर click करेंगे 720 या फिर दोस्तों यहां से 1080 30 रखने के बाद आप अपने वीडियो को export कर सकते हैं उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आप लोग को जरूर पसंद आई होगी